कर लिए में स्टार्ट प्लीज रप्ला ने कट्न वेशन बॉक्स कर रहे हैं मतलब आज भी रहेगा आज भी साइडवेज रहेगा उसके चांसे बहुत ज्यादा है आज भी साइडवेज आज भी रेंबाउंड रहने के चांसे ज्यादा है पहले ही बता देता हूं थोड़ा वेट करते हैं रेंज ब्रेक होने दो 15700 के नीचे यह सस्टेन कर रहा है इस नेगेटिव साइड ठेक है यह 10 बजे का कैंडल 15700 के नीचे रहा तो यह नीचे जाएगा तो थोड़ा वेट करते हैं है जिसने है जिए डोल के कैंडल बना इसने अगा यह है बैद आठेक आठो गर्नी वोत्रिंग्वार वखरें वेटरीगर नहीं हुआ कुछ बहुत्रटीगर नहीं हुआ कि अज फ्रेश तुड लेंगे फ्रेश इसससे लिए बट अभी तक थो कुछ ट्रिगर नहीं हुआ फ्रेश लेवल आज में दूगा 15,700 बहुत क्रूशल लेवल है वेट करते हैं थोड़ा यह Doji Candle का range break होने दो उसके बाद लेगे Hammer नहीं है यह Doji है Hammer नहीं है गलती मत करना यह Hammer नहीं है Doji Candle है इसका range break होने तो उपर या नीचे के तरफ फीर उसके साथ से देखेंगे Hourly platesट 10-15 को candle complete होगा Mr. проблемы एक घंते का candle है वो अभी कैसे आप डिसाइड कर लोगे क्या बन रहा है कि दस पंदरा को वो कैंडल कंपलीट होगा अवरली यही तो जाहतर रिटल ट्रेडर गलती करते हैं कैंडल पूरा कंपलीट होने दो कि MTM बता दो मुझे डिफ टिफ तर्टी का MTM क्या है ओट इस देंट एंदेंट ऑगे बैंक नफ्टी स्टर्टी में MTM क्या है यह बता दो एक अजार माइनस टेक अइंडियाविक्ट सूपर है क्या अभी भी इंडिया विक्सूपर है इंडिया विक्स तो नीचे आया तो premium settled down होना चाहिए premium settled down होना चाहिए actually चेक ए, wait करते है थोड़ा, premium actually settled down होना चाहिए क्योंकि इंडिया विक्स तो नीचे आ रहा है भी मेरे साबसे फोरा time लगेगा premium settled down होने में यह तोटल आप बता रहू। मिश्रप प्रसान कि एक लोट का बता ही। मिश् decline of तोटल बता रहे हो कि एक लॉट का बता ही। duty है मतब आपका 6000 के अचकर अधा सपा सरे लोट है करेक्क टेकर कि वेट करते हैं थोड़ा stock scanning के लिए भी वेट करेंगे 945 के बाद stock scanning करते हैं वरना क्या इतना volume वाला trade मिलता नहीं है फिर और बेटर है कि हमें थोड़ा wait करके trade लेंगे ये भी नीचे का range break होने दो इसमें नीचे का range break होने दो 15700 के नीचे बेरिश है पड़ यह 10 बजे का candle 15700 के नीचे रहना चाहिए sustain करना चाहिए sustain नहीं कर रहा था न अब यह sustain करेगा तो जाएगा यह open gap down हुआ है कल कलो पहले ही break कर दिया है और यह जा सकता है नीचे जाने के chances है इसके प्रीमियम भी बहुत ज़्यादा एक्चुली अप्शन प्रीमियम बहुत ज़्यादा है अप्शन प्रीमियम बहुत ज़्यादा है इंट्राडे ऑप्शन राइटिंग हो अगरे कुछ ट्रेड लेंगे वेट कर लो इसका लोग रेक होने तो फिर लेटें ट्रेड रेड़ आज ईजी रहेगा जफ्टी में ट्रेड करना ईजी नहीं रहेगा क्लिर बता देता हूं दैट्रेड करना इजी रहेगा च्छ आए है कि कि ए कि तने रेंज कि ग्रेंज बेक कर रहे है मैंक निफ्टी ने लोन ही ब्रेक किया ना भी तक मैंक निफ्टी का लो है 33,000 ठेक यह काफी सारे स्टॉक जोर से लिबना लगे है फॉल जादा आ रहा है 663 वेट करो लो ब्रेक होने दो फिर बाद में ट्रेड लेते निफ्टी तो गिरना स्टार्ट हो चुका है निफ्टी तो गया अकांट से निफ्टी में भी बट पहले कैंडल का लो ब्रेक नहीं हुआ हुआ है एक काम करते हैं यह हम लोग 30 मिनट का रेंज यूज करते हैं वह जादा बेटर रहेगा 30 मिनट रेंज यूज करेंगे ना वह जादा बेटर है थर्टी मिनट का कैंडल कंप्लेट होने तो यह डव्य कैंडल बना रहे थर्टी मिनट में यह थोड़ा इदी मेथड रहेगा संटीवी में क्या बाहिन आया है वह जबर्जस पाहिन आया संटीवी जफ्टी तो गया जफ्टी खतम है भी कर दो कि ca कि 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 बच्प झाल झाल लिफ्टी में भी अब लोग ले सकते हैं और लिफ्टी में लेते हैं ज्यादा बेटर या लिफ्टी लेते हैं वहीं बेदेख रहा हूं क्या लूँ लिफ्टी लेते हैं ज्यादा वीट लग रहा है तो शिट्टी गया खताम लिफ्टी गया है लिफ्टी लेते हैं आप्षिंस राइटिंग ट्रेड लेते हैं वह ज्यादा बेटर लग रहा है ये दो मौकाई नहीं देरा बहुत फास जारा है फॉल देख रहे हैं बहुत फास फॉल जारा है यह तो मौका भी नहीं दे रहा है यह तो मौका भी नहीं दे रहा है बहुत फास फॉल जा रहा है यह 6.43 बहुत फास्ट पॉल जा रहा है एक मिनिट अप बैंक निफ्टी में मुझे बताने क्यों फोड़ा सा ट्रिकी लग रहा है क्योंकि इतना फॉल आने के बाद भी बैंक निफ्टी ने पहला कैंडल का लो ब्रेक नहीं किया है निफ्टी ने ब्रेक किया है वड़ा बैंक निफ्टी ने नहीं किया है थोड़ा सा पैर ट्रेडिंग करें और यू से पैर ट्रेडिंग करते हैं पैर ट्रेडिंग करतें इंट्राडे मेरे साथ से ज्यादा बेटर ले इंट्राडे पैर ट्रेडिंग करते हैं आ ऐंड्रेंडे मुझे तो नहीं लगता निफ्टी तो मुझे नहीं लगता है लेकिन यह पहला कैंडल का लोग प्रेक किया रेंज ब्रेक कर दिया the 10 बजे के पहले ना नीचे आ चुका है मतलब हो सकता है मेरे असापसे यह लेंगे तो ज्यादा बैटर है जो मैंने में सेज़ किया देगो यह द्रेड ले लो चाहिए तो यह बैटर है और सेफ लग रहा है पेड्रेड है जिंक के साथ में कोई प्रॉब्लम नहीं है यह लेलो ले लेएंक सप्रेट का स्ट्राइक प्रैस यह नहीं हो रहा है लो लो यह दूसरे एकांट में 안 PUBG या तो दूसरे अकाउंट में ले लो या MIS में ले लो तो भी चले लो है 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 स्टाक स्कानिंग कर लेते हैं कौन सा स्टाक रडार पर आ रहा है वो चेक कर लेते हैं फिल्भा पाया रहा है एस जीफिद लाइफ बाया रहा है एस जेशिटलाइफ बैटर लग रहा है यह ले सकते है प्रदेट रहे जिए प्रेट लिए बटर ट्रेट लाग रहे और ट्रेट लाग रहे और देख्थे है है और बहुत है क्या देख्थे लाख है कि नहीं है कि अदि कर चार्ट अपन नहीं हो लाए ऐखिशिस्त इस्ट्रॉंग एन इस्ट्रॉंग है अच्छा ये ट्रेड ले लिया ना जो हेजिंग वाला दिया मैंने किसी ने ट्रेड किया तो रेप्लाई कर देना ये ट्रेड ले लिया तो रेप्लाई कर दो प्योर हेजिंग वाला ट्रेड है प्योर हेजिंग है मेंग निफ्टी का P.E.C.L. है और ये निफ्टी का ये ट्रेड है ये और हैजिंग वाला ट्रेड है येस येस M.I.S. M.I.S. ओडर और ये आपको ट्रेड इन सम अनादर अकाउंट Mr. P.V. मुर्थी इदर ट्रेड इन M.I.S. ओडर करेक्ट M.I.S. ओडर ले लो तो वो स्ट्राटेजी के ट्रेड से मैच नहीं होगा स्ट्राटेजी इस इन नॉर्मल ट्रेड इस इस M.I.S. ट्रेड इंट्राडे तो M.I.S. ले लो चलेगा मैंने भी M.I.S. किया है आप लोग भी M.I.S. कर लो M.I.S. में स्ट्राटेजी के इसमें स्ट्राइप राइज में कुछ भी डिफरेंस नहीं होगा झाल कुछ लोग को ट्रेड ही समझ में नहीं है वो लोग बुल रहे हैं कि सेलिंग है मार्जिन जादा लगेगा अरे हेजिंग ट्रेड है ये इसलिए तो ट्रेड लिया है वो मिस्टर अंसार इसलिए तो ट्रेड लिया है यह और एजिंग्ट ट्रेड है दूर का कोई एक दूर पर वाला बाई कर लो नहीं जितने भी नए वो नए फ्रेशर लोगो नहीं समझ में आता है दूर का पाई करके यह करना यह उनको इतना ही पता है के चाहर मतलब जादा मार्जिन मौश्यार परज परभ socially कि यह जाएगा यह नीचे 550 तक लग रहा है इसलिए हम लोग ने वह ट्रेड लिया है और मैंग निफ्टी का ट्रेड हेजिंग वाला बैंक निफ्टी का ट्रेड हेजिंग वाल है कि इसलिए वह ट्रेड लिया हुआ है कि अध्या पर नहीं बीच में भी आपको प्रॉफिट आ रहा है ना पंदरा सो दो जार रुपे तब निकल जाना है एकदम सिंपल है फिफ्टीन अन्रेट रुपीज कमा के निकलना है पंदरा सो से दो जार का टार्गेट है वो ट्रेड में उतना आये निकल जाना है स्टॉक सोई को और कोई रडार पर आया नहीं है खली एक HDFC लाइफ आया है बाकी देखते हैं और कोई अगर और कोई स्टॉक रडार पर एक है चेक कर लेते हैं क्या बात है घच्ञा में है जे की सिमेंट में बाईंगे करशल में बाईंगे जे की सिमेंट, स्पाइज जेट, क्रिस्से सेलिए लिये सब में बाइए हो ला है साब लिए कॊंसा स्टॉक है चार्क मूतर्स स्टाटा मूटर्स ये दुनों जा रहे बहुत जोर से Sell-off अभी स्टार्ट हुआ है 619, Reliance गिर गया, Reliance गिर गया, सब गिर गया, देखो न काफी सारे स्टॉक्स में Sell-off आ चुक है, ऐसा लग रहा है, मतलब कोई पोर्टफोलियो खाली कर रहा है 3-3, 4-4% माइनस है, काफी सारे स्टॉक्स यह 10 बजे का Candle में तो 600 आ गया है, मैंने 700 सोचा था कि 700 की नीचे रहेगा, फिर गिरेगा यह, यह तो 10 बजे Candle तक 600 आ चुका है यह जाएगा, 550 तक तो Immediately लग रहा है 550 तक तो Immediately लग रहा है 60 पॉइंट का Fall Nifty में और लग रहा है आवरली कैंडल में देखो क्या Candle बना है इसने हो डेली पे भी फ्रेश ब्रेकडाउन देदी है इसने आज जगन्नात रत यातरा दिने क्या आच आज जगन्नात रत यातरा दिने आच आज तो बुगनेश्वर साइड बहुत यह रहेगा प्रेस्टिवल टाइप रहेगा पुरा यह पंदरा चेसो भी ब्रेक कर दिया है अभी देखो अभी जो मैंने ट्रेट दिया उसमें एम्टेम आना चालू हुआ होगा चेक कर लो तरह क्यूंकि निफ्टी गिर रहा है और बैंक निफ्टी वहीं का होई इम्टेम आना स्टार्ट हुआ कुछ हुआ है क्यूंकि बैंक निफ्टी वहीं का हुआ है और निफ्टी गिर रहा है सिर्ष अब्जर करike Willién आ. इसलिए मैंने एजिंग ट्रेट दिया है अब इसमें और प्रॉफिट आएगा पंद्रा सो दोजार एजी ली आ जाएगा सेफ तरीके से आ जाएगा स्टॉक्स का तो वापस हालत कच्रा हो गया स्टॉक्स का वापस दो सूपॉइंट फॉल में स्टॉक्स का हालत है एकदम कच्रा जैसा करती है लोगने दो सुपॉइंट के फॉल में कच्रा जैसा आलत कर दिया है पर लांज गया साड़े चार पसंट डाउन हो तो न्यूस तो परस्वा आया था बट कल कुछ रियाक्शन हुआ है नहीं कुछ एर्मेंट चेंज वाला न्यूस रैट वो तो परस्वा आया था न्यूस उसका रियाक्शन आज हो रहा है यह था दर रियवएर क्वाइव आगईवर य यह नहीं ने जएस दव्य यई मैटल स्टॉक्स भी काशुटे सीनपन स closest चो ऐसे मैं डव्लू पटन मट दोलो पस जाऊगे मैटल स्टॉक्च भी यह कि कि यह 5 75 के ऊपर ही बाई करना उसके पहले मत करना जेश डब्यूस्ती अगर आपको बाईं करना है 5 75 के ऊपर अगर जाता तो ही वाई करना वरना मत करना परना इसमें फस सकते हो कच्रा हो गया मर्केट टाटा स्चिल का पहले लोग टारगेट अट्रा सो दो जार दे रहे थे आपने अगर मेरा वेबिनार एक्टेंग किया है लास्ट दो मैने से तो जब ये चौदा सो था तेरा सो चौदा सो था तभी मैंने साथ सो आट सो का टारगेट देना स्टार्ट कर दिया था अगर आपको याद है जब यह 1330 के असपास था ना तभी मैंने टार्गेट देना स्टार्ट कर दिया था 700 से 800 रुपया आ जाएगा टाटा स्टेट जो नहीं टीवी अनलिस्ट ठीक है टीवी अनलिस्ट वगरा ठीक है लेकिन हमने तो weekly chart analysis किया था अगर आपको याद है purely weekly chart analysis करके ही बताया था हिंडाल को भी मैंने आपको बताया था 420 था 3400 का टार्गेट दिया था अगर आपको याद है metals में मेरा view दो मैंने पहले ही bearish था और अभी भी यहां से कोई मैटल में कोई बहुत ज़्यादा रिकावरी लग नहीं दा है कोई बॉटम फॉर्मिंग मत करना अभी यह को एंटेम बढ़ा होगा क्योंकि अभी बैंक निफ्टी उपर गया है और निफ्टी वहीं है समझ में आ रहा है प्रॉफिट कैसे आ रहा है और हमारा प्रॉफिट दिरे दिरे इंक्रीज हो रहा है हेजिंग हेजिंग येस हां हां राइट है राइट है किसी एक में मुवेंट आना चाहिए और जो हम लोग ने ट्रेड लिया उसके हिसाब से आना चाहिए किसी एक में मुवेंट आएगा आपने आप यह हो जाए एक्सेस बैंक आज भी बुलिश है एक्सेस बैंक आज भी गिरा नहीं है ध्यान देना एक्सेस बैंक आज भी बुलिश है एक्सेस बैंक गिरा नहीं है और Federal Bank थोड़ा ध्यान देना Federal Bank लग रहा है के ऊपर जा सकता है तो Federal Bank जा सकता है यह थोड़ा ध्यान देना पापका MTM और Increase हुआ होगा क्योंके निफ्टी नीचे जा रहा है बैंक निफ्टी ऊपर जा रहा है have you observed this बैंक निफ्टी ऊपर है निफ्टी नीचे MTM increase हो रहा होगा चेक कर लो एकदम परफेक्ट ट्रेड है एकदम परफेक्ट ट्रेड है कोई परब्लम ही नहीं है hold करो hold करो उसमें आराम से आएगा और MTM आएगा 2000 के उपर आएगा hold करो 500-600 रुपे और इजिली आ जाएगा ऐसे मार्केट में दो डाहेजार रुपे भी पर डे का आपने कमा लिया इंट्राडे काम हो गया ऐसा मार्केट है यह ति यह को निफ्टी नीचे जा रहा है रहा आरियोओ अब्सरविंग देश्प्लीज रप्लाइए कि निफ्टी नीचे बैंक निफ्टी ऊपर अमने पर्फेक्ट ट्रेड लिया है आकोर्डिंग दी कि आए कि कि फाइनेंटी फाइफिफिटी मैंने आपको बोला निफटी लग रहा है फाइफिफिटी तक आ सकता है पांसो पचास 15-550 अगर मुवमेंट आया तो बैंक नफ्टी ज्यादा भागेगा ज्यादा भागेगा तो हमारे लिए तो अच्छा ही है ना उसर अंसर हमारे लिए त आने तो और आएगा इंटी उसमें दोजान के उपर आएगा तब एक्जिक करना है दोजार रुपए तो चाहिए वेबिनार रेटेंड करने के लिए मार्केट से दोजार रुपए तो कम से गम निकालेंगे इंट्राडे का आप वेबिनार रेटेंड कर रहे हूँ वेबिनार रेटेंड करने का दोजार रुपए तो मिलना चाहिए पिंडल को गया JSW Steel और गया दिख रहा है पिंडल को गया JSW Steel और गया निफ्टी देखो क्या जोर से गिर रहा है निफ्टी दिख रहा है बहुत fast fall है और bank nifty वहीं पर ही है जहां पर open हुआ है bank nifty वहीं पर ही है वो mid cap counter है वो hold है कोई problem नहीं है mid cap counter है hold है उसमें कोई problem नहीं है जुलाई वाला strategy के mtm क्या है उसमें थोड़ा mtm increase हुआ loss कम हुआ उसमें जुलाई निफ्टी strategy वह हम लोग ने as a lottery trade रखा हुआ है याद है ना जुलाई निफ्टी strategy लॉस्कम हो रहे क्या वो मुझे बताओ पहले लॉस्कम हो रहे क्या वो इंपोर्टन्ट है लॉस्कम होना चाहिए लुफ्ती देखो क्या जोर से गिर रहा है 15500 दस बज़े का खैंडल 15500 पंचास आच चुक है लुक अट दस यह गया काम से ही लग रहा है मतलब बहुत जोर से जाए गई वीकली चाट देखते हैं इसमें ओओओओओ बहुत फास्ट फॉल है यह तो हुक ही नहीं रहा है आप बढ़ने लुए अपेड़ रख्यान नहीं आप आप इसमें नॉन बाद वाले से तो हुआए अब बढ़ने लागए है अब बाद प्रणे लागए है कि 540 350 का टार्वेट अच्छी हो गया गिफ्टी में कि 550 का टार्वेट अच्छी हो गया लुए झाल बढ़ ये 550 तो छोड़ दो ये मुझे लग रहा है और भी नीचे आ जाए गई क्योंकि बहुत जादा बड़ा बड़ा कैंडल है 236.5 पॉइंट का फॉइंट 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 क है परसंट साथ परसंट माइनसे रिलांस अभी 7% 7% माइनसे रिलांस परसंट माइनसे रिलांस ऐसे मार्केट में जस्ट हैंजिंग करके बैठे रहूं वही सबसे बेस्ट है सब्सक्राइब और मुमेंट आया तो प्रॉफिट प्रॉफिट है प्रॉफिट ही आएगा रेंज में ही रहेंगे कि बारा सो रुपे एंटियम यह वो भी इंडिया किसके वज़े से है वरना ऐसा कुछ बड़ा मुमेंट आने के बाद कि एंटियम लगना स्टार्ट हो जाता है तो वैसा कुछ भी नहीं है ऐसे मार्केट में कैलेंडर स्ट्राटिजी बनाएंगे तो वलाटिलिटी से फाइदा मिल सकता है क्या कैलेंडर स्ट्राटिजी में आपको फाइदा अभी मिलता है जब नेक्स मैने में इवेंट हो और ये मैने में इवेंट ना हो अगर नेक्स मैने में जैसे बज़ट है तो आप कैलेंडर स्ट्राटिजी में फाइदा ले सकते हो इवेंट होना चाहिए उसके लिए यह यहां तक आ सकता है 370 तक फंदरा चार्चों तक देड़ सो पॉइंट का फॉल निफ्टी में और आ सकता है आज तो इतना कॉशियस रहना ठीक है रिलांस दस तके का लोवर सर्कुट भी लग सकता है वो भी पॉसिबल है यह 550 का टार्गेट पूरा दिन का टार्गेट था और यह दस बजे अच्छी हो चुका है इतना फास्ट फॉल है पूरा दिन का डे एंड का मेरा टार्गेट था 550 लेकिन ये 10 बजे अच्छी वो चुका है बहुत फास्ट फॉल है स्पीड है मार्केट में स्पीड है तो ये स्पीड के हिसाब से 370 तक आ सकता है 15400 मान के चलो 360 370 नहीं ये करते है 15400 तो मिनिमम लग रहा है देट सो पॉइंट का फॉर और लग रहा है यह से अब ही वो स्टार्टेजी में कितना है जो हिजिंग वाला ट्रेट दिया इसमें एंटीम कितना है कि तत्रह सो ठीक है डाइज़ार के असपास आता है तब एक्जेट कर देना है 2500 यह मारा टार्गेट है कि तू थाउजन के असपास या 2500 के असपास आएगा तब एक्जेट एनिफिंग अबाओ 2000 मिनिममम 2 रुपर चाहिए हमें अब टार्गेट अब टार्गेट है अब टार्गेट करते हैं आफ्टर नुन ना वेबिनार में ने मिलेंगे दाई बजहें कोई टेंड रहेगा वाटसफप्पे अबडेट कर दू अपटेदिंग वाफिव